Hello everyone, this side Monika Yadav, hope you all good. आज की वीडियो में मैं आपको सेल्फ प्रैक्टिस 14D करवाऊंगी। 14D एक्सरसाइज का क्वेश्चन 1 और 2 हम ऑलरेडी कर चुके हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में वो वीडियो आपको मिल जाएगी। इस वीडियो में हम सभी रिमेनिंग क्वेश्चन करेंगे। चलो अभी क्वेश्चन 3 देखते हैं।
थर्ड क्वेश्चन देखिए, find the area of the shaded portion of each the following figure. जो भी फिगर दी हुई होंगी उनके शेडेड पार्ट का हमें एरिया फाइंड आउट करना है। यहाँ देखो ये कंप्लीट फिगर कलर हो रखी है, इट मीन्स इसके सारे का हमें एरिया फाइंड आउट करना है। अब ऐसी फिगर का तो एरिया हमें फाइंड आउट करना आता नहीं है, तो हम एक यहाँ बीच में से लाइन ड्रॉ करके इसको रेक्टेंगल में और ट्रायंगल में कन्वर्ट कर लेते हैं। अभी हम इनका नाम और रख लेते हैं। इस पॉइंट का नाम हमने ए रखा है, इसका बी, इसका सी, इसका डी और इसका ई। ओके, अब हम ये एरिया निकालेंगे, area of triangle A B C, area of triangle A B C क्या होता है ट्रायंगल का area? 1/2 बेस इंटू हाइट, यही होता है। 1/2 बेस क्या होगा? देखो जो रेक्टेंगल का बेस है वो ही हमारे इस ट्रायंगल का बेस होगा, 18। और हाइट क्या होगी? देखो जो रेक्टेंगल फॉर्म हुआ है उसकी हाइट है 25, तो जो ऊपर वाली हाइट है वो हमारे ट्रायंगल की होगी। इट मीन्स 30 में से हम 25 को माइनस करेंगे तो हाइट कितनी आती है ट्रायंगल की? 5। अब भी 2 के टेबल से काटो, टू वन ज़ा टू, टू नाइन ज़ा एटीन, नाइन को मल्टीप्लाई करो 5 से तो 45 सेंटीमीटर का स्क्वायर आएगा, क्योंकि जितने भी मेजरमेंट है वो सेंटीमीटर में दिए हैं और एरिया जब भी आता है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर आता है। अभी हमारे पास ट्रायंगल का आ गया, अब हम रेक्टेंगल का फाइंड आउट करेंगे। Area of rectangle B C D E equal to क्या होता है? Length into breadth. Length हमारे यहाँ कितनी दे रखी है? 18 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाई ब्रेथ हमारी जो कि है 25 सेंटीमीटर। मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? 450 स्क्वायर सेंटीमीटर। हमारे पास ट्रायंगल का एरिया आ गया, हमारे पास रेक्टेंगल का एरिया आ गया। अब जब हमें कंप्लीट फिगर का एरिया बताना है तो हम प्लस करेंगे दोनों एरिया को। Area of the figure equal to area of triangle plus area of rectangle, दोनों का एरिया प्लस करेंगे। एरिया ऑफ triangle जो कि आया था 45 square centimetre plus area of rectangle क्या आया था 450 स्क्वायर सेंटीमीटर, दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 495 स्क्वायर सेंटीमीटर। अभी थर्ड क्वेश्चन का बी पार्ट करते हैं हम। इन फिगर का अलग-अलग नाम रख लेते हैं। इसका फिगर 1, इसका फिगर 2 और इसका फिगर 3। ये वाली फिगर 1 का हम, अ, एरिया निकालते हैं पहले। Area of figure 1 equal to 1 figure हमारी triangle है, 1/2 बेस मल्टीप्लाई हाइट, 1/2 बेस यहाँ पे क्या है 6 सेंटीमीटर और हाइट क्या है, बेस ये है हमारा और हाइट ये 15 है, 15। 2 के टेबल से काट दीजिए, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री को जब 15 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 45 स्क्वायर सेंटीमीटर। ओके, अभी हम एरिया ऑफ सेकंड फिगर निकालते हैं। एरिया ऑफ फिगर 2 जो कि है एक रेक्टेंगल, इसका क्या आएगा एल इंटू बी, एल जो कि 11 दिया हुआ है और बी जो कि 15 दिया हुआ है। 11 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाई 15 सेंटीमीटर, तो हमारे पास आंसर क्या आएगा 165 square centimetre. Area of figure 3 equal to क्या होगा, ये फिगर 3 जो है वो क्या है, वो एक triangle है, ठीक है। तो क्या होगा 1/2 मल्टीप्लाई बेस मल्टीप्लाई हाइट, 1/2 बेस हमारा यहाँ भी क्या है 6 ही है, 6 मल्टीप्लाई 15, 2 के टेबल काट से काटो, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे 15 से तो क्या आएगा 45 square centimetre. Area of the shaded figure equal to area of figure 1 plus figure 2 plus area of figure 3। Figure 1 का एरिया क्या था हमारे पास? 45 square centimetre plus 165 square centimetre plus 45 square centimetre. सबको ऐड करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 255 स्क्वायर सेंटीमीटर। क्वेश्चन सी करते हैं। यहाँ हम बीच में एक लाइन खींच के इस वाली फिगर को एक रेक्टेंगल और दो ट्रायंगल में तोड़ देते हैं, ठीक है। अ, इस तरह से हम एरिया निकालेंगे। इनका नाम रखें, इसका ए, इसका बी, इसका सी, इसका डी, इसका ई एंड इसका एफ हमने नाम रख लिया। सबसे पहले एरिया हम रेक्टेंगल का निकालेंगे। Area of rectangle A B C D, इस रेक्टेंगल का एरिया क्या होगा? यहाँ देखो लेंथ जो कि 11 दे रखी है और जो ये ब्रेथ है ये 9 दे रखी है। 11 centimetre multiply by 9 centimetre, 99 square centimetre आ गया, ठीक है। अभी हम एरिया ऑफ ट्राइंगल निकालते हैं। एरिया ऑफ ट्राइंगल कौन से का, यहाँ एक पॉइंट रख देते हैं, इसका नाम हम जी रखेंगे। अभी हम एरिया निकालेंगे ट्राइंगल सी ई जी का। सी ई जी का ट्राइंगल का एरिया क्या होता है? 1/2 मल्टीप्लाई बाई बेस इंटू हाइट, यही होता है। 1/2 का 1/2 रख दिया हमने, मल्टीप्लाई बाई बेस क्या होगा? देखो अगर ये है 11 तो ये पूरी लाइन सी डी भी 11 है और सी डी जो है जी पे आके आधी होती है, तो 11/2 हो गया क्योंकि इसका हमने आधा करना है। और हाइट, इस ट्राइंगल की हाइट क्या है? ये पूरी लाइन जो है कि है 15 सेंटीमीटर की, इसमें से हमने माइनस कर दिया 9 सेंटीमीटर, तो हाइट हमारे पास क्या है? 6 सेंटीमीटर। ओके, 2 की टेबल से काट दीजिए, 33/2 आ गया। इसको करेंगे डेसिमल में कन्वर्ट तो आपके पास आएगा 16.5 square centimetre. Area of triangle D F G equal to triangle है तो triangle का रूल लिखेंगे हम, वन अपॉन टू का वन अपॉन टू। बेस क्या है, इसमें भी वही हो रहा है, इलेवन का हाफ हो रहा है, तो इलेवन अपॉन टू, और हाइट इसकी भी छः सेंटीमीटर ही है। टू के टेबल से काटा, thirty three upon two square centimetre आ जाएगा। और जब इसको डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, sixteen decimal five square centimetre. अभी हम निकालते हैं area of the figure. Complete figure का एरिया क्या होगा, जो हमने रेक्टेंगल का एरिया निकाला था 99 स्क्वायर सेंटीमीटर, उसमें ऐड करेंगे triangle, दोनों ट्रायंगल्स का area sixteen decimal five square centimetre plus sixteen decimal five square centimetre. सभी को ऐड करने के बाद में हमारे पास आंसर आएगा 132 स्क्वायर सेंटीमीटर। थर्ड क्वेश्चन का डी पार्ट देखो, ये हमें दोनों ही शेडेड पार्ट का एरिया बताना है। आप लोग देखोगे ये दो अलग-अलग triangle है। यहाँ इस triangle का बेस 10 दे रखा है और इसमें कट लगा रखा है, इट, इट मीन्स इसका भी बेस 10 सेंटीमीटर है। देन उसके बाद आप लोग देखोगे हाइट बता रखी है, यहाँ से यहाँ तक की हाइट 15 सेंटीमीटर बता रखी है और इसकी भी 15 सेंटीमीटर है। तो हम क्या करेंगे, ए, एक triangle का एरिया निकाल लेंगे, उसका डबल कर देंगे क्योंकि सेम है, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो कि अलग-अलग एरिया निकाल दो देन उसको ऐड कर दो। Area of triangle 1 equal to one upon two multiply base multiply height. One upon two base क्या है 10 सेंटीमीटर और हाइट क्या है 15 सेंटीमीटर। टू के टेबल से काटो, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे 15 सेंटीमीटर से तो हमारे पास क्या आएगा 75 square centimetre. Area of triangle 2 equal to one upon two multiply base multiply height. One upon two base जो कि 10 सेंटीमीटर और हाइट जो कि 15 सेंटीमीटर है। टू के टेबल से काटोगे, 5 सेंटीमीटर को मल्टीप्लाई करोगे 15 सेंटीमीटर से तो 75 स्क्वायर सेंटीमीटर आएगा। Area of the given figure equal to area of triangle one plus area of triangle two. Area of triangle one का एरिया कितना आया था? सेवेंटी फाइव स्क्वायर सेंटीमीटर और दूसरे वाले ट्रायंगल का भी सेवेंटी फाइव स्क्वायर सेंटीमीटर आया था। दोनों को ऐड करेंगे तो वन हंड्रेड फिफ्टी स्क्वायर सेंटीमीटर हमारा आंसर आएगा। क्वेश्चन ई देखो, इस फिगर में हम बीच में यहाँ लाइन खींच के इसको ट्रायंगल और एक रेक्टेंगल में कन्वर्ट कर लेते हैं। अभी हम सबसे पहले एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल निकालते हैं। Area of the rectangle equal to L multiply B. यहाँ पे देखो एल कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी एट दिया हुआ है और बी हमें सिक्स दिया हुआ है। ट्वेंटी एट को जब सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हंड्रेड सिक्सटी एट आएगा। सभी मेजरमेंट सेंटीमीटर में है, दैट्स वाई सेंटीमीटर का स्क्वायर आएगा। अब हम एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालेंगे। एरिया ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल का एरिया क्या होता है? One upon two multiply base multiply height. One upon two, इस ट्रायंगल का बेस क्या है? देखो इधर से छः सेंटीमीटर है और बीच में ये लाइन कितने सेंटीमीटर की है? ये रेक्टेंगल का दूसरा पार्ट है ना, दूसरी साइड है, ये छः सेंटीमीटर की है तो ये भी छः सेंटीमीटर की और ये छः सेंटीमीटर की, तीनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा? एटीन इंटू हाइट कितनी दी हुई है हमें? टेन। टू के टेबल से काटो, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन। एटीन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास? Ninety square centimetre. Area of the given figure equal to क्या होगा? एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो आया था one hundred sixty eight square centimetre, उसमें प्लस करेंगे एरिया ऑफ ट्रायंगल जो कि आया था नाइन्टी स्क्वायर सेंटीमीटर, ऐड करेंगे तो आएगा two hundred fifty eight square centimetre. Question F करते हैं। देखो यहाँ हम लाइन ड्रॉ करके इस फिगर को चेंज करते हैं। यहाँ ये ट्रायंगल हो गया, ये रेक्टेंगल हो गया। सबसे पहले हम एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालते हैं। Area of rectangle equal to length multiply breadth. यहाँ लेंथ कितनी दी हुई है? थर्टीन।
centimetre multiply breadth कितनी है, 2.5 सेंटीमीटर। मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा 32.5 स्क्वायर सेंटीमीटर। अब हम निकालेंगे areaofthetriangle that is equal to 1 upon 2 multiply base multiply height. देखो ट्राइंगल का बेस क्या है, ये जो रेक्टेंगल का बेस है ये 13 है, मतलब यहाँ से यहाँ तक की लाइन 13 है, उसमें से हमें 5 माइनस करना है। तो ट्राइंगल का बेस क्या होगा, 13 में से 5 माइनस करेंगे, यहाँ 8 आ गया हमारे पास। और हाइट क्या होगी, ये जो 16 हाइट है ये पूरी इस फिगर की हाइट है। अभी हम क्या करेंगे, सिर्फ हम ट्राइंगल की हाइट निकालेंगे, तो हम रेक्टेंगल की जो हाइट है 2.5 इसको माइनस करेंगे 16 में से, तो ट्राइंगल की हाइट हमारे पास क्या आ जाएगी, 13.5। हमारे पास ट्राइंगल की हाइट आ गई, बेस आ गया। अभी हम एरिया निकालेंगे। 1/2 का 1/2 रहेगा, मल्टीप्लाई बेस जो कि है 8 सेंटीमीटर और हाइट जो थी 13.5 सेंटीमीटर। 2 के टेबल से काटेंगे, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, फोर को मल्टीप्लाई करेंगे 13.5 से तो हमारे पास आएगा 54 square centimetre. Area of the given figure वो क्या होगा, एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो कि था 32.5 square centimetre plus area of triangle जो कि क्या निकला है 54 स्क्वायर सेंटीमीटर। दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास 86.5 स्क्वायर सेंटीमीटर। ये हमारा आंसर आएगा। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, the area of a triangle is equal to that of the square. एक ट्राइंगल का एरिया स्क्वायर के एरिया के इक्वल है of the side length 40 centimetre, और जो स्क्वायर की साइड है वो 40 सेंटीमीटर है। Find the side of the triangle whose corresponding altitude is 64 centimetre. हमें उस ट्राइंगल की साइड फाइंड आउट करनी है जबकि हमें अल्टीट्यूड ऑलरेडी दे रखा है। सबसे पहले हमें क्या दिया हुआ है, side of the square. Side of the square equal to 40 centimetre. यहाँ से हम निकालेंगे area of the square equal to side into side होता है ना, तो 40 सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाई 40 सेंटीमीटर, हमारे पास आएगा 1600 square centimetre. Areaofthetriangle equal to area of the square. Area of the triangle equal है ना एरिया ऑफ द स्क्वायर के। इट मीन्स हमारे पास एरिया क्या आ गया है, areaofthetriangle equal to 1600 square centimetre. Altitude हमें दे रखा है, अल्टीट्यूड जो कि होती है height. Height of the triangle equal to 64 centimetre. Base हमें दिया नहीं है। एरिया ऑफ द ट्राइंगल का रूल क्या होता है, one upon two multiply by base multiply by height. अब जो एरिया ऑफ द ट्राइंगल था वो यहाँ पे रखेंगे 1600, ठीक है, that is equal to one upon two multiply by base हमें पता ही नहीं है, इसको बीस रहने दो, हाइट है सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का सिक्सटी फोर रख दिया हमने। 1600 इक्वल टू 64 अपॉन टू मल्टीप्लाई बाई बेस। इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आएगा ना। अभी 2 की टेबल से काट और दो, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, थर्टी टू पे कट गया। अभी इस 32 की ट्रांसपोजिंग करेंगे, ये बी से देखो मल्टीप्लाई हो रहा है, जब इसको लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे तो वो 1600 को डिवाइड करेगा, that is equal to B हमारे पास आएगा। 16 की टेबल से काटते हैं, सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन, ज़ीरो की ज़ीरो, सिक्सटीन टू ज़ा टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा ज़ीरो। हमारे पास बेस इक्वल टू क्या आ गया है, 50 सेंटीमीटर। फिफ्थ क्वेश्चन करते हैं। इसमें पूछा गया है कोई रेक्टेंगुलर फील्ड है, उसकी लेंथ दी हुई है, उसकी विड्थ दी हुई है, और पूछा गया है कि कितने इसमें ट्रायंगल फ्लावर बेड आ सकते हैं। फ्लावर बेड का बेस दिया हुआ है, अल्टीट्यूड दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, area of the rectangular field.
That is equal to क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। लेंथ जो कि हमें 28 मीटर दी हुई है और ब्रेथ जो कि हमें 18 मीटर दी हुई है, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, 504 स्क्वायर मीटर। ओके, अब हम area of the triangle निकालेंगे। That is equal to 1 upon two multiply base multiply by height. 1 upon two multiply by base जो कि 7 दिया है, देन मल्टीप्लाई बाई हाइट जो कि 6 दी हुई है। 2 की टेबल से काटो, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स। सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे 3 से तो आएगा 21 मीटर स्क्वायर। आप लोग लिख लेना, triangular flower bed can be laid that is equal to area of the rectangular field, ठीक है, upon area of the triangle. जो रेक्टेंगुलर फील्ड का एरिया आया था 504 मीटर स्क्वायर, उसको डिवाइड करेंगे ट्रायंगल के एरिया से 20 मीटर स्क्वायर से, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 24। ऐसे 24 ट्रायंगल्स हम उस रेक्टेंगुलर फील्ड में लीड कर सकते हैं। आप लोगों की सेल्फ प्रैक्टिस 14D कंप्लीट हो चुकी है। Hope you like this video. If you like then press like button and share with your friend. I will upload your next video soon. Till then bye bye, take care.